इस मौके पे हम अपने सभी मजदूर समठन के लेता हूँ और आप तमाम मजदूर साथियों और तमाम नागरिकों को संभिधान दिवस की हार्दिक बढ़ाई देते हैं साथी साथ 26 नवंबर को बंबई में मुंबई में जो आतंकवादी घटना हुई थी जिसमें हैमंत करकरे सहित कई पुलिस कर्मियों की सहाधत हुई आम लोगों की जाने गई उनके प्रती उस दर्दनाग शर्मनाग कारवाई के खिलाब आतंकवाद के खिलाब जो हमारे देश के जवानों की सहाधत हुई उनको अपनी सधानजली देते हैं आज संबिधान दिवस के मौके पर पूरे देश के मजदूरों ने और पूरे देश के किसानों ने आम नागरिकों के समर्थन से पूरे देश में मजदूर कानूनों के द्वारा कानून के नाम पर जो मजदूरों के अधिकारों को छीना गया है किसान बिल के नाम पर जो किसानों के अधिकारों को छीना गया है उसके खिलाब पूरे देश में प्रदर्शन हो रहा है और इस मौके पर विभिन मजदूर संगठन के लोग किसान संगठन के लोग और विभिन राजनितिक पार्टी के लोग समर्ठन में पत्ना में प्रदसन कर रहे हैं परदसन में सामिल हुए आप तमाम लोगों को हमार्दिक पधाई देते हैं और विशेश रूप से इस बात की पधाई देते हैं कि परिक्षा का ध्यान रखते हुए क्योंकि बहुत सारी परिक्षाएं हो रही है और साधी विवाह का वक्त है उसको ध्यानम को रखते हुए कि आम लोगों को तकलीफ भी ना हो और हमारी आवाज भी सरकार तक पहुँचे ये परदरसन आपने किया इसके लिए विशेज धन्यवाद बहुत बहुत बढ़ाई और आखरी बात बोल करके मैं अपनी बात को खत हैं और राज की सरकारों के साथ साथ अर्ध सैनिक बलों को भी उतारा गया है और आप देखिए कि जिन किसान के बच्चे सीमा पर शहीद होते हैं उन किसानों के खिलाप ही उनके बच्चों को भरकाया जा रहा है जवान और किसान को आपस में भीराने की कोसिस की जा रही है जिनके बच्चे सीमा पर सहीद होते हैं उनके पिताजी उनके भाई खेतों में सहादत दे रहे हैं ये जवान और किसानों को भीराने कीजी सरकार की साजिस है संभिधान दिवस के इस मौके पे जहां देश को जरूरत है कि जैजवान, जैकिसान और जैसम्धधान के नारे को बुलंद किया जा सके उस देश में किसानों को और जवानों को आपस में लड़ाने की कोशिश की जा रही है और जिनके बच्चे गोलियां खाते हैं उनके उपर वाटर केनन चलाया जा रहा है इस सरदी में सरा हुआ पानी उनके उपर डाला जा रहा है महम लोग, तमाम राजनितिक दल के लोग, तमाम मजदूर संगठन के लोग, किसान संगठन के लोग और देश के आम छात्रों, विद्यार्थियों, नौजवानों की तरफ से, महिलाओं की तरफ से इस कारवाई की करी निंदा करते हैं, और किसानों के पक्ष में ये कहते हैं, आज हरताल, कल हरताल, आज हरताल, कल हरताल, ना माने तो डेरा डाल, इस सरकार के खिलाब, अपने नया और अधिकार के लिए लडाई जारी रखेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत कर लेंगे कर सकती हैं कर दो अभी अभी कर दो इतो दोसे क्लिए कुमार जी आप कलिया कुमार जी आप है दो आज मोगे जा रहा हैं पुलिस निंधा करते हैं जां ले थी तो है अब चांड जाता हैं लिए अधिन वह बातों के लिए युद्धान से पर युद्धान धूरियो उपर जांते हैं वास्टा इस नोंबर को ने देश के मजदूर और शिसन नय कानूनों के लाम कर दो आप आपधार। किस अंवर्थन वर्फनर सन्वर्थन को जिसन बहुत है। हुँ जीतेंगे नहीं जीतेंगे यह समय की बात है लेकिन मुझे लगता है कि नयाई के लिए अपने अधिकार के लिए अपनी आवाज को हम लोगों को बुलन करते रहना चाहिए जब अंग्रेजों को 200 साल की घुलामी के बाद देश की जंता इकटा हो करके भगा सकती है तो ये तो हमारी चुनी हुई सरकार है सरकार को हमारी बात माननी परेगी महिलाओं की मांग हो मजदूरों की मांग हो किसानों की मांग हो विद्यार्च Sódar को करवाई करनी परेज़ी लेकिन मोदी जी झेते हैं कि हर तरफ मोदी मोदी है अच्繁 मोदी जी देस्के परधानमंत्रियों कुछ भी कह सकते हैं आज मजदूरों का है और आज किसान संगठनों ने भी दिल्ली चलो का नारा दिया है किसान संगठनों का है कि सरकार या तो सांतिपुन तरीके से प्रदर्संद करने दे हमारी मांगों को माने और कानून के सुधार के नाम पर हमारे अधिकारों को ना चीने अगर सरकार नहीं बच्चें सीमाओं पे खड़े हो करके देश की रक्षा करते हैं और आज उनी जवानों को जो उस्देश आते हैं उनके लुफ वांतर के लाते हैं, जे किसानों को और जवानों को आपसमे भ्याने की साजीद्र है । वस्दाथ के मौके पे एक बार फिर से हम उस नारे में जिस तरीके से अलग-अलग वर्ग समुदाई के लोगों के अधिकारों के उपर हमला किया जा रहा है हम तमाम लोगों को अपनी सुख सुधा को छोड़ करके सरकों पर उतरना परेगा कहा जाता है वो सारे लोगों निहवाद कहीं है संसत की कारवाई तभी ठीक होती है ज देखे देश के प्रधानमंत्री हैं देश ने उनको बहुत प्यार किया वो कहते हैं कि वो किसान के हितेसी हैं तो यह बात लिख देने में क्या समस्या है उस बिल में कि अगर MSP से कम पर खड़ीद होगी तो उनके उपर जो लोग खड़ीद करें ये कारवाई की जाएगी ये एक लाइन लिख देने में क्या समस्या है किसान सिर्फ इतना मांग कर रहे हैं कि नई विवस्था हो या पुरानी विवस्था हमारे साथ जो सोशन होता है हमारे फसल का जो उचित दाम नहीं मिलता है उन उसको सुनिश्चित किया जाए लेकिन बिचॉलियों को खत्म कर करने के नाम पर जो छोटे भी चॉलियों है उनको तक समाब्त कर दिया जाएगा लेकिन देश का जो सबसे बड़ा भी चॉलिया है जिसका हाथ देश के पधान मंत्री के कंधे पर है उसके हितों को सुरक्षित कर दिया जाएगा इसलिए किसान सरकों पर उत रहे हैं